हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये थर्टी फर्स्ट जनवरी से लेकर सिक्स फरवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए Taurus, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the chariot reverse and the lovers. और देखिए चैरियट का कार्ड कहीं मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, आगे बढ़ने की बात करता है, ग्रोथ प्रोग्रेस की भी बात करता है। और इस वीक ये कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है, तो इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे-मोटे मसले, छोटे-मोटे इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं। और ये जनरल रीडिंग है तो ये इश्यूज़, ये मसले सबके लिए डिफ़र कर सकते हैं। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि इस वीक आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं लेकिन आपके ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं या फिर पोस्टपोन हो रहे हैं। और देखिए चैरियट कहीं व्हीकल को भी रिप्रेजेंट करता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपके व्हीकल से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज़ हैं। इनफैक्ट देखिए मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आप आउट ऑफ the city अपने व्हीकल से ट्रैवल कर रहे हैं तो उसकी अच्छे से सर्विस करवा लें, उसको अच्छे से चेक कर लें। और देखिए ब्रॉडली स्पीकिंग देखें तो अगेन मैं कहूँगी कि चैरियट का कार्ड ग्रोथ प्रोग्रेस की बात करता है, आगे बढ़ने की बात करता है। और ऐसा आप चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी कि आगे बढ़ने से रिलेटेड कुछ इश्यूज़, कुछ मसले इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है तो ये इश्यूज़, ये मसले सबके लिए डिफ़र कर सकते हैं, क्योंकि चैरियट के नीचे लवर्स का कार्ड है तो कुछ लोगों के लिए लिटरली अगेन हो सकता है कि आपकी लाइफ में you know कोई इंसान है जिसके ऊपर आप बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और उसी वजह से आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे उतना फोकस नहीं कर पा रहे हैं। कुछ लोगों के लिए इन जनरल रिलेशनशिप्स हो सकते हैं, आपके वर्क प्लेस में जो लोग आपके लिए काम करते हैं, आपके साथ काम करते हैं, या फिर कोई अथॉरिटेटिव फिगर है। वैसे देखिए लवर्स का कार्ड अथॉरिटेटिव फिगर की तो बात नहीं करता है, ये इन जनरल रिलेशनशिप्स की बात करता है।
तो इस वजह से भी हो सकता है कि you know आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, यानी कि आप रिलेशनशिप्स पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, या फिर कुछ लोग जिनके लिए आप you know एक लव अफेक्शन महसूस करते हैं वो कहीं आपको you know थोड़ा सा पीछे खींच रहे हैं और इसी वजह से या अदरवाइज़ भी आप इतना कॉन्फिडेंट नहीं महसूस कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए एक चीज़ मैं आपको बोलूँगी कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है Taurus कि आप एक will power, एक डिटर्मिनेशन अपने गोल, अपने मकसद के लिए लेकर आएँ। जो भी मसले आप महसूस कर रहे हैं आप उनसे थोड़ा सा ऊपर उठें, आप उनसे घबराएं ना। और जब आप चीज़ों का कंट्रोल लेकर अगेन बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत असर्टिवली आगे बढ़ेंगे तो डेफिनेटली आप अपने गोल, अपने मकसद को भी पालेंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं eight of wands reverse and conditioning. तो देखिए यहाँ पे एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड भी मूवमेंट और शिफ्ट की बात करता है। तो दोनों ही फ्रंट्स के लिए कहीं मूवमेंट, शिफ्ट को लेकर इश्यूज, मसले दिख रहे हैं। और यहाँ पे भी देखिए मैं आपको कहूँगी कि सबसे पहली चीज़ हो सकता है कि कुछ लोगों के ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं, पोस्टपोन हो रहे हैं, या फिर ट्रैवल से रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं। और देखिए स्पेसिफिकली एट ऑफ वॉन्ड्स के कार्ड को देखें तो ये कार्ड कहता है कि बहुत स्पीड से आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, कुछ चीज़ों को फाइनलाइज करना चाह रहे हैं, क्लोज करना चाह रहे हैं, या किसी चीज़ को लेकर एक क्लोजर चाह रहे हैं और इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड मसले, इश्यूज रह रहे हैं, यानी कि आप नहीं कर पा रहे हैं या नहीं हो पा रहा है। और देखिए नटशेल में कहीं एट ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप बहुत स्पीड चाह रहे हैं लेकिन चीज़ें उतनी स्पीड से नहीं चल रही हैं, चीज़ें काफ़ी स्लो चल रही हैं, या फिर जिस डायरेक्शन में आप चाह रहे हैं चीज़ें उस डायरेक्शन में नहीं जा रही हैं। और यहाँ पर भी सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन एट ऑफ वॉन्ड्स के नीचे कंडीशनिंग का कार्ड कहता है कि Taurus आप अपनी ट्रू पोटेंशियल को, आप अपनी ट्रू वर्थ को नहीं रियलाइज़ कर पा रहे हैं, या फिर आप अपने सेल्फ पे इतना फोकस नहीं कर रहे हैं। जो भी लोग आपके आसपास हैं, या फिर हो सकता है कि सोसाइटी, रिलीजन, कल्चर को आप ज़्यादा अहमियत दे रहे हैं और जो भी you know again वो लोग कह रहे हैं उन्हीं को ही आप मान रहे हैं, आप अपने माइंड से नहीं चल रहे हैं, या मैं कहूँगी कि आप अपने दिल की नहीं सुन रहे हैं, आप you know अपने आप को कहीं इतना इम्पोर्टेंस नहीं दे रहे हैं। इस कार्ड में भी अगर आप देख पा रहे हैं तो ये लॉयन शीप के साथ रहता है, क्योंकि ये शीप के साथ ही पला बड़ा भी है तो ये अपने आप को भी शीप ही मानने लगा है। ये भूल गया है कि ये लॉयन है और उसके अंदर कितनी पावर है, कितनी पोटेंशियल है।
और जब ये एक दिन तालाब के पास जाता है, पॉन्ड के पास जाता है और अपनी रिफ्लेक्शन तालाब में देखता है तो इसको एहसास होता है, ओह ये तो लॉयन है और इसके अंदर कितनी पावर है, ये कितना you know डर के रह रहा है, कितना दब के रह रहा है, अपनी ट्रू पोटेंशियल, अपनी ट्रू वर्थ को ही नहीं रियलाइज़ कर रहा है। और जिस दिन उसको ये एहसास होता है तब वो सारे ही इश्यूज, सारे ही मसलों से ऊपर उठता है और अपने हिसाब से अपनी ज़िंदगी जीता है। तो यहाँ पे देखिए एक मैसेज कार्ड्स की तरफ से आपके लिए यही है कि अगर आप सोसाइटी, रिलीजन, कल्चर या फिर लोगों को ही सही मान रहे हैं या फिर उनकी वजह से अपने आप को डाउट कर रहे हैं, अपनी डिज़ायर्स को नहीं एक्नॉलेज कर रहे हैं, अपनी डिज़ायर्स के डायरेक्शन में आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, तो इस चीज़ को आप चेक करके इस वीक ज़रूर करेक्ट करें। और देखिए जैसे ही आप इस चीज़ को करेक्ट करेंगे आप देखेंगे कि जो स्पीड आप चाह रहे हैं वही स्पीड आपके पर्सनल फ्रंट में आ रही है और आप काफ़ी अच्छा भी महसूस करेंगे। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए ग्रेस एंड ग्रैटिट्यूड का कार्ड है और ये कार्ड कहता है थ्रू ग्रैटिट्यूड जॉय एक्सपैंड्स। तो देखिए जो भी चीज़ें आपकी लाइफ में अच्छी हैं आप ज़रूर इस वीक उनके लिए यूनिवर्स को thanks बोलें या फिर एक ग्रैटिट्यूड वाली एनर्जीज़ में रहें। ऐसा करने से भी आपकी हैप्पीनेस, आपकी जॉय और ज़्यादा बढ़ेगी। एंड Astrology से आप लोगों के लिए चिरॉन का कार्ड है और इसके हिसाब से ग्रीन येलो कलर्स आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे वेडनेसडे एंड थर्सडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।